हलो फ्रेंड्स मैं आज आपके लिए हिम्पलेशय टेबलेट के बारे में कुछ बताने के लिए आया हूँ जो की बहुत ही बहतरीन आयरवेदिक टेबलेट है यह हिमाले कंपनी के द्वारा बनाए गई बहुत ही महत्पुर्ण टेबलेट है जो मुतरशय सम्मंदित रोग में महत्पुर्ण काम करती है हिम्पलेशय टेबलेट हिमाले कंपनी के द्वारा बनाए गई टेबलेट है जिसकी एमार की 160 रुपे की 30 गोली आती है कि यह मुतरशय के लिए बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही इम प्रोश्ट्र ग्रंटी को रहत-प्रधान करती है यह मुतरशय सम्मंदित सभी प्रकार के रोग में बहुत इस्जार करती है इससे जो है बैक्टिरिया के लंडने की शम्ता बढ़ती है हिम्पिलेशय टेबलेट जैसा कि आपको दिख रहा है 19 यह 30 टेबलेट की पैकिंग आती है और इसको अंदर कई प्रकार की आईरवेदिक तत्तु पाए जाते हैं जो की जूरिन इंफेक्शन या मुत्रह से सम्मंदित प्रोश्टेट की बिमारी के लिए बहुत ही लापकारी सिद्ध हुए है इसके अंदर में चीज है गोखरू चोर जो संक्रमण से होने वाली बिमारी को खतम करते हैं और अंदर जो सूजन होती है उसको यह पूरी तरीके से खतम करते हैं गोखरू शतावरी जो इसके अंदर मुख्ष रूप से पाए जाता है वो जी इसके लिए बहुत बहतरीन चीज पानी जाती है इसके अंदर वरूना, अकेक, पिष्टी वगरा भी पाय जाता है ये प्रोस्टेट की विमारी को खतम करता है प्रोस्टेट ग्लेंड बेंटर जब बढ़ जाता है तो कई प्रकार के लक्षन आते हैं जैसे पेशाब रुक रुक के आना, पेशाब खुल के न आना, कई प्रकार की विमारियां हो जाती है प्रोस्टेट की विमारी के लिए इस दवा का सेवन लगातार 6-7 मेने तक करना चाहिए इस गोली का सेवन दो गोली सुबह, दो गोली शाम को कंटीनू लओगे तो प्रोस्टेट 3-4 मेने के अंदर बहुत ज़्यादा सुधार होगा और आपको आगे बितरासे सम्मद्धित बिमारियों में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी हिम्पलेशिया टेबलेट जो की एक बहुत ही बहुत ही बहतरीन टेबलेट है आपने इसकी MRP देखी रखी है 160 रुपे की 31 टेबलेट जो की सस्ती सुन्दर बढ़िया टेबलेट है हिमपलेशिया टेबलेट का प्रियोग निमित रूप से करते रहना चाहिए जिन लोगों को प्रोस्टेट की विमारी है उन लोगों को ये देवा का सेवन निमित रूप से करते रहना चाहिए हिमपलेशिया आपको सभी प्रिकार की सभी मेडिकल स्टूक पर मिल जाएगी क्योंकि ये एक आम दवा है और हर दुकान पर ये मिल जाएगी